Hey guys, welcome back to my channel the Wheel of Fortune 709 Tarot. आप सभी लोगों को मेरा नमस्कार। OM MANI PADME HUM, OM SAI RAM। And guys, मैं आ गई हूँ आप लोगों के लिए एक और पिक, अ, उम, उम, क्या है ये, चार्म्स, ओके, रीडिंग लेकर। और यहाँ पर आपको ये तीन चार्म्स रखे हुए हैं, इनमें से एक सिलेक्ट कर लेना है और फिर मैं आपकी रीडिंग शुरू करूँगी। टॉपिक है SAI BABA के मैसेजेस, क्या बाबा कहना चाहते हैं आपसे, क्या संदेश आपको देना चाहते हैं, ये है आज का टॉपिक। इस पर मैं रीडिंग करूँगी क्योंकि काफ़ी सारे कमेंट्स आए थे कि मैंने बहुत दिनों से <clears throat> मैसेजेस नहीं डाले बाबा के, तो भाई मैंने सोचा मैं ये वीडियो बना लेती हूँ आज। अ, तो गाइस आप देख लीजिए। और, अ, क्योंकि जनरल रीडिंग होती है, सभी के साथ में रेजोनेट नहीं हो सकती, या फिर ऐसा भी हो जाता है कभी-कभी कि कुछ मैसेजेस आपसे मिलते हैं, कुछ नहीं मिलते हैं, तो जो मिलते हैं उनको ले लो, जो नहीं मिलते उनको छोड़ दो। और, अ, समटाइम्स ऐसा भी हो जाता है कि आपने PILE 1 चूज़ किया, वो आपसे रेजोनेट नहीं हुआ, तो आप दूसरा देख लो, दूसरा नहीं है तो तीसरा देख लो, तीनों नहीं है तो दूसरा वीडियो जब मैं डालूँगी वो देख लेना। और पहले के भी वीडियोस पड़े हुए हैं मेरे चैनल पर, तो वो टाइमलेस हैं गाइस, जब आप चाहोगे, अ, देख सकते हो और वो आपसे रेजोनेट हो जाएँगे। तो चलिए शुरू करते हैं। All the best. Hey guys, तो जिन्होंने ये चूज़ किया है, ये छोटा सा छोटू सा फ्लावर, तो देख लेते हैं आपके लिए क्या मैसेजेस है बाबा की तरफ से। और, और भी कुछ अगर देखना होगा। मुझे पानी पीना है, मुझे मेरे गले में गड़बड़ हो रहा है कुछ। और ये कैमरा क्यों हिल रहा है अभी, रुक जाओ भाई, सेट कर लेने दो। देखो पूरा दिन रीडिंग करो ना तो यही होता है गले का हाल। चलो देखते हैं। ओके, ये मैं निकाल लेती हूँ। गाइज आवाज़ लग रही हो ना कुछ टीवी की या कुछ भी, तो भाई इग्नोर कर देना, घर पर हूँ मैं, कुछ कर नहीं सकती, कोई नहीं सुनने वाला मेरी। <laughs> कितनी असहाय हूँ, कोई नहीं सुनता भाई, टीवी चलाते हैं सब, वो भी ज़ोर ज़ोर से। हम्म, आप देखते हैं, हाँ यहाँ पर आया है हार्मनी। इसका मतलब है कि आप लोग बहुत सैड हो, बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा दुखी रहते हो, रोते हो, परेशान होते हो। हम्म, और देखो बाबा का मैसेज ये है कि भाई आपको खुश रहना है, दुखी नहीं रहना, रोना नहीं है। देखते हैं और सारे मैसेजेस क्या हैं, फिर बताऊंगी, फिर मैं आपको अच्छे से बताऊंगी। यहाँ पर है लाइफ पर्पस, ओके, यहाँ पर है trust and faith, face the pain, आ गया पेन का card. Live in the present, यानी कि बहुत ज़्यादा आपको फ्यूचर की टेंशन हो रही है, फ्यूचर कैसा होगा, क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे, और कहीं ना कहीं विश्वास आपका डगमगा रहा है, है ना। मुझे ऐसे लगता है कि कुछ तो ऐसा हो रहा है आपकी लाइफ में कि जिसका कोई एंड he नहीं आता। कोई तो ऐसा साइकिल चल रहा है, कार्मिक साइकिल चल रहा है जिसका अंत ही नहीं होता। आपको लगने लगा होगा कि कुछ नहीं होता, पूजा करो, मैनिफेस्टेशन करो, कुछ भी करो, कुछ होता ही नहीं है, कोई रिजल्ट ही नहीं आता, कुछ नहीं होना, सब बेकार है, है ना। <clears throat> क्योंकि लगातार कुछ ना कुछ हो रहा है, जैसे कुछ, कुछ बुरा था और फिर उससे भी ज़्यादा बुरा हो जाता है, फिर उससे भी ज़्यादा बुरा हो जाता है। और आपको ये लगता होगा कि जब इतना पूजा पाठ मैं कर ही रही हूँ, इतनी दुआएं कर ही रही हूँ और फिर भी ये हो रहा है, बल्कि परिस्थितियाँ पहले से भी और ज़्यादा बद से बदतर हो रही है, तो क्या फ़ायदा है ये सब करने का, है ना। और वो पता है क्यों हो रहा है? क्योंकि आप फ्यूचर का बहुत सोचते हो कि कल क्या होगा, कल क्या होगा, जबकि आपको जीना है वर्तमान में। यानी कि वर्तमान में जो चीज़ें आपके पास हैं ना, उन चीज़ों में खुश रहना सीखो। जब उन चीज़ों को लेकर खुश रहोगे ना तो आगे भी अच्छा होगा। कहीं ना कहीं चीज़ें तो यूनिवर्स ने आपको दी हुई हैं, लेकिन वो आपको दिखाई नहीं दे रही। आपको याद है टैरट जब मैं रीडिंग करती हूँ, टैरट कार्ड्स निकालती हूँ, तो वहाँ पर एक फाइव ऑफ कप्स का कार्ड आता है। अगर आप लोग ये रीडिंग देखते रहते हो तो ठीक है। फाइव ऑफ कप्स का कार्ड होता है जिसमें एक बंदा खड़ा रहता है जिसके पीछे दो कप होते हैं खड़े हुए, और उसके आगे तीन कप होते हैं जो कि गिरे हुए होते हैं, ठीक है। तो वो उनको देख रहा होता है, जो कप खड़े हैं ना उनको नहीं देखता। यानी कि जो चीज़ें उसके पास हैं वो उसको नहीं देख रहा, एंजॉय नहीं कर रहा, और जो नहीं है ना उसके लिए रोता रहता है कि अरे ये मेरे पास नहीं है, ये मेरे पास नहीं है, ठीक है। तो इससे क्या होता है, इससे ये होता है कि एनर्जी जो होती है वो आपकी नेगेटिव हो जाती है और फिर आप नेगेटिविटी अट्रैक्ट करने लग जाते हो। यानी कि जो बुरी परिस्थितियां हैं वो और ज़्यादा बुरी हो जाती हैं। बुरी नहीं है वैसे, आपको लगता है कि बुरा है। अगर आपके साथ कुछ ऐसा हो रहा है जो बहुत पेनफुल है ना, तो उसका कोई ना कोई रीज़न होगा और वो बाद में पता चलेगा। वो ईश्वर को पता है, हमें नहीं पता, हम पता कर भी नहीं सकते, हम इंसान हैं, है ना। क्योंकि देखो यहाँ पर है फेस द पेन का कार्ड, इसका मतलब ये है कि जो भी तकलीफ़ें आ रही हैं ना, उनको आप, उनको आपको ना सामना करना है, उनका भागना नहीं है, रोना नहीं है, सामना करना है, फाइट करना है। फाइट करोगे तो आ, कुछ ना कुछ आपको ज़रूर मिलेगा उससे, ठीक है। कोई लेसन ज़रूर मिलेगा, कोई सीख ज़रूर मिलेगी जो आगे तक आपके काम आने वाली है।
और यहाँ पर है ट्रस्ट एंड फेथ, यानी कि आपको विश्वास रखना है बाबा पर। अगर आप बाबा को मानते हो तो फिर विश्वास रखो। अगर कुछ अभी अच्छा नहीं हो रहा है, आपको लग रहा है कि अच्छा नहीं हो रहा है, कुछ पेनफुल है, तो बेशक आपको बुरा ही लगेगा। तो इसका मतलब ये नहीं है कि उसका परिणाम भी बुरा ही होगा। अगर आप बाबा से कहते हो, प्रार्थना करते हो, तो भरोसा रखो, ठीक है। भरोसा नहीं रखोगे तो क्या फ़ायदा प्रार्थना करने का। आपका लाइफ पर्पस है एक्चुअली, अ, लोगों को गाइड करना, लोगों को हील करना। तो हो सकता है कि आपको समझ ना आ रहा हो, यहाँ पर काफ़ी सारे लोग ऐसे हों जो पहले से टैरोट रीडर हैं या फिर हीलर हैं, तब तो ठीक है। धीरे धीरे करके एक, अ, वक्त ऐसा आएगा जो जितनी भी तकलीफ़ें हैं ना आपकी ज़िंदगी में, वो धीरे धीरे से चली जाएंगी। लेकिन जिनको अपना ये लाइफ पर्पस समझ में नहीं आ रहा है, उनके लिए बाबा ऐसा कर रहे हैं अभी तक, ठीक है, कि आपको तकलीफ़ें मिल रही हैं ताकि आप समझ सके कि आपका लाइफ पर्पस क्या है। अभी तो मैंने ये बताया, ठीक है, इस कार्ड को देखते हुए कि लाइफ पर्पस ये है, लेकिन अगर आप अच्छे से डिटेल में समझना चाहते हो तो लाइफ पर्पस को लेकर भी वीडियो, अ, है मेरे चैनल पर, वो आप देख सकते हो, या फिर आप पर्सनल रीडिंग करवा सकते हो। ये नहीं कह रही कि मुझे से करवा लो <laughs> ओके, जिससे आपको ठीक लगे उससे करवा लो, लेकिन पता कर लो कि लाइफ पर्पस आपका क्या है। होज एंड प्रोमिसेस का कार्ड है, तो इसका मतलब है कि कुछ तो मन्नतें आपने मांगी हुई हैं और वो आप भूल चुके हो। तो बाबा ये भी कह रहे हैं कि भाई आपने अगर कुछ मांगा है तो उसको पूरा करो, ठीक है। अ, मन्नत हम मांगते हैं ना तो हमारी मन्नत पूरी हो जाती है, तो काफ़ी सारे ऐसे लोग हैं जो भूल जाते हैं कि जब हमने मांगा था बाबा से कुछ तो उनको क्या बोला था। <laughs> ओके, तो, अ, याद करो और उसको पूरा करो अगर याद नहीं आता है, ठीक है। अगर याद नहीं आता है, काफ़ी पुराना कुछ हो गया है, तो मैं वही कहूँगी कि किसी, अ, को कुछ चैरिटी वगैरह कर दो। जैसे कोई भूखा है तो उसको खाना खिला दिया, अ, कपड़े दे दिए या दवाइयाँ दे दी, कोई बीमार मिला आपको तो दवाइयाँ दे दी, अ, किसी की, अ, किसी के बच्चे की पढ़ाई का भार आपने उठा लिया, ठीक है, कि उसकी पढ़ाई मैं करवाऊंगी या करवाऊंगा, तो इस तरीके के काम करो तो वो सब ठीक हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। और अटैचमेंट का कार्ड है यहाँ पर, तो ये कार्ड बताता है कि इतना ज़्यादा किसी से मत जुड़ो कि आप अपने लाइफ पर्पस को भूल जाओ। तो हो सकता है यहाँ पर रिलेशनशिप का कोई इशू हो, आप किसी को बहुत ज़्यादा प्यार करते हो और उनकी तरफ से कोई रिस्पॉन्स नहीं आ रहा या, अ, कुछ ऐसा नहीं हो रहा जैसा कि आप एक्सपेक्ट करते हैं, तो उसकी वजह से कहीं ना कहीं आप जो अपना खुद का काम है ना वो नहीं कर रहे, उसको भूल जा रहे हो। जैसे आपका कोई बिजनेस है या, अ, कुछ भी आप करते हो, ठीक है, एनीथिंग, जॉब कर रहे हो, बिजनेस कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, तो उसको कहीं ना कहीं आप पीछे छोड़ देते हो और उनको याद करने लग जाते हो। तो बाबा कह रहे हैं ये गलत है, ठीक है, अपना लाइफ पर्पस मत भूलो, उसे भूलोगे तो रिपीटेशन होता रहेगा इन सारी चीज़ों का, यानी कि जो तकलीफ़ें अभी आपको मिल रही है ना वो बार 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 मिलती रहेंगी।
Got it? तो चलिए एनर्जी और चेक कर लेती हूँ मैं आपकी। रुको भाई, तो ये रहे एनर्जी ओरेकल कार्ड्स, चलो देखती हूँ। मैजिशियन एंड द मिरर, तो मे बी आप लोग ट्विन फ्लेम जर्नी में हो, यहाँ पर काफ़ी सारे लोग हो सकते हैं। ओके, दूसरा ये कार्ड जो है वो ये भी कहता है कि आप चीज़ों को बैलेंस कर सकते हो, लेकिन कहीं ना कहीं आप अपनी शक्तियों को समझ नहीं पा रहे, ठीक है। अ, हो सकता है आप लोग मेडिटेशन ना करते हो, ऐसा हो सकता है, तो मेडिटेशन करो भाई, ठीक है ना। मे बी ऐसा हो, आपको अपनी एनर्जी को बैलेंस में रखने की ज़रूरत है, वहीं पर दिक्कत आ रही है। केयरिंग कनेक्शन, मैंने कहा था ना कि हो सकता है रिलेशनशिप से जुड़ा कुछ इशू, इशू हो, तो है यहाँ पर। ट्विन फ्लेम जर्नी में हो सकते हैं आप लोग, क्योंकि यहाँ पर ये वाला कार्ड है और ये भी कार्ड है। हो सकता है कन्फेस ही ना किया हो आप लोगों ने एक दूसरे को, कुछ लोगों के लिए ऐसा हो सकता है, सबके लिए नहीं है ना। आप लोगों ने एक दूसरे को बताया ही ना हो, आप वेट कर रहे हो कि वो बोल दें, वो वेट कर रहे होंगे कि आप बोल दें, चीज़ें आगे नहीं बढ़ पा रही। और ये इसलिए है क्योंकि शिव और शक्ति की जो, जो एनर्जीज होती हैं ना आपके अंदर, फेमिनिन एंड मैस्कुलिन, उनको आपने बैलेंस में करके नहीं रखा है। मेडिटेशन क्या करो, द सन, क्लैरिटी नहीं मिल पा रही है आपको, यही है। हो सकता है आपको ये भी लगता हो कि थर्ड पार्टी तो नहीं है कहीं बीच में, ये भी हो सकता है। <clears throat> इन एंड यांग, देखिए मैं अभी कह रही थी ना, देखो कार्ड आ गया है, वही मैं बोल रही थी, देखो आ गया कार्ड। आपको अपनी एनर्जीज को बैलेंस करने की ज़रूरत है। जैसे ही आप बैलेंस करोगे ना, सब कुछ ठीक हो जाएगा। जो भी आपके कनेक्शन में जो भी इश्यूज चल रहे हैं ना, वो ठीक हो जाएंगे। और अगर आपको ऐसे लगता है कि कुछ चीज़ें छिपी हुई हैं, आपको नज़र नहीं आ रहा, तो वो नज़र आ जाएगा, ठीक है। जैसे ही आप ये करोगे ना, मेडिटेशन करोगे ना, और थोड़ा अपना ध्यान सिर्फ इसी चीज़ पर मत लगा कर बैठो, ठीक है, थोड़ा इधर उधर लगाओगे और सारे और भी बहुत कुछ होते हैं काम करने के लिए लाइफ में, तो वो अगर आप करोगे, उन सारी चीज़ों पर ध्यान लगाओगे ना, ये अपने आप ही हो जाएगा, खुद से हो जाएगा, आप ही, कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। <laughs> ऑलराइट, रोने की, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। रोगे तो चीज़ें और ज़्यादा बिगड़ जाएंगी।
ओके, मैं देख लेती हूँ आपका लाइफ पर्पस यहीं पर। मैंने कहा अभी लाइफ पर्पस के लिए तो आप कहाँ जाओगे, वीडियोस देखोगे इधर उधर, कौन सी वीडियो है कहाँ पर डाली हुई है, मैं यहीं देख लेती हूँ आपके लिए कि क्या लाइफ पर्पस हो सकता है आपका। हम्म, चलिए देखते हैं। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो मैं सिर्फ एक कार्ड तो नहीं निकालने वाली, दो तीन निकालूंगी और देखते हैं आपके लिए क्या आता है, कि आपका लाइफ पर्पस क्या है। तो आप वो कर सकते हो, उस पर काम कर सकते हो, ठीक है ना। राइटिंग, तो हो सकता है आपको लिखने का शौक हो, अगर नहीं है तो यहाँ पर आपके एंजल्स कह रहे हैं कि आप, अ, ऐसा कोई काम कर सकते हो राइटिंग का, ठीक है। कुछ ऐसा लिखना जो लोगों को मोटिवेट करे, लोगों को हील करे। अ, कुछ लिखिए, किताबें, अ, कविताएं, कुछ भी लिख सकते हैं। कुछ लोग, अ, कोटेशंस डालते हैं, राइट, तो आप कुछ भी कर सकते हो ऐसा, ठीक है, जो लिखने से जुड़ा हो। हो सकता है आप इसमें काफ़ी ज़्यादा टैलेंटेड हो लेकिन इस पर काम नहीं करते। तो और देख लेते हैं क्या आता है आपके लिए, कि आपका लाइफ पर्पस क्या है। और तो देखिए फिर से वही आ गया, लिखने पढ़ने वाला। <laughs> हो सकता है आपको किताबें पढ़ने का बहुत शौक हो, लिखने का बहुत शौक हो, तो फिर इस पर काम क्यों नहीं करते? आपके कार्ड्स देखो ऐसे आ रहे हैं, कितना रेजोनेट कर रही है, आपको करना चाहिए इस तरफ काम। हाँ जी, काउंसलिंग, सी, लोगों को दर्द से बाहर निकालेंगे तो आपका दर्द कम होगा, ठीक है। तो ये आपके लाइफ पर्पस है, इन पर काम करो, काम करोगे तो सब कुछ अच्छा होगा। और दिखाऊं क्या आया है यहाँ पर, स्कूल। <laughs> तो आप टीचर भी बन सकते हो, ठीक है ना, या कोई भी ऐसा काम जहाँ पर आप लोगों को काउंसिल कर सको, उनको थोड़ा अच्छा फील करवा सको। सभी को आजकल स्ट्रेस है ना, बहुत सारा स्ट्रेस है, तो उनको इससे दूर रखो, उनको खुश रखो, कुछ भी ऐसा कर सकते हो, तो उससे आपकी लाइफ में सुधार आएगा, ठीक है, आपकी ज़िंदगी सुधरेगी, खुश रहोगे आप। तो ये थे कुछ मैसेजेस आपके लिए, आपकी एनर्जी भी मैंने बताई, आपके लिए लाइफ पर्पस भी मैंने बताया। I hope आपको पसंद आई हो ये रीडिंग, छोटी सी थी वैसे। <laughs> अगर आई है तो प्लीज़ लाइक करें और, अ, रेजोनेट करी हो तो मुझे बताना ना भूलें, सब्सक्राइब करना ना भूलें ये channel. Thank you so much for watching the video, take care, love you all, bye bye. Hello, तो जिन्होंने ये चूज़ किया है, ये क्या है? ये आउल है, हाथ में आ जा, ठीक है। तो देखते हैं आपके लिए बाबा के क्या मैसेजेस हैं। बैठ जाओ यहाँ। कर्मा यहाँ पर है और कर्मा, कुछ हो रहा है आपके साथ, कुछ ऐसा जो शायद आपको अच्छा ना लग रहा हो, आपको लग रहा हो कि किस बात की सज़ा मिल रही है आपको। <laughs> लेकिन यहाँ पर आपका कर्मा है जिसकी वजह से ये सब कुछ हो रहा है। कोई पनिशमेंट आपको नहीं दी जा रही। कुछ किया आपने तो भाई भुगतना पड़ता है। लॉ ऑफ अट्रैक्शन, ओके, कुछ चाहिए जो मिल नहीं रहा। हो सकता है कुछ ऐसा होता हो जो आपको मिलने वाला होता हो और फिर, फिर से चला गया, जैसे आपके हाथों में आते आते और फिर से आपसे दूर चला गया, तो कुछ ऐसा हो। तो यहाँ पर लॉ ऑफ अट्रैक्शन का कार्ड है जो कि ये बताता है कि आपको अगर कुछ चाहिए ना अपनी ज़िंदगी में तो आपको एक मैग्नेट की तरह बनना होगा, ठीक है। यानी कि अगर आपको खुशियाँ चाहिए ना तो आपको खुश रहना होगा। आपको, अ, दूसरों से प्यार चाहिए ना तो पहले आपको खुद को प्यार करना होगा या दूसरों को प्यार देना होगा, ठीक है। अ, यहाँ पर अभी लोग मुझे क्वेश्चन करेंगे कि हम तो बहुत प्यार करते हैं फिर हमारे साथ ऐसा क्यों होता है, तो उसका जवाब ये है कर्मा, ठीक है। तो थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन ऐसा नहीं है कि कुछ नहीं होगा। अ, मुझे ऐसे लगता है कि शायद आप, आप लोग पहले ये सब करते होगे, ये लॉ ऑफ अट्रैक्शन, मैनिफेस्टेशन, ये सारी चीज़ें, लेकिन फिर आपने छोड़ दिया, आपको लगा कि कुछ नहीं होता, ये बेकार है, ठीक है। तो बाबा कहीं ना कहीं आपको ये कह रहे हैं कि भाई इसको छोड़ना नहीं है, इसको करना है। एक साइकिल अगर चल रहा है, कार्मिक साइकिल चल रहा है आपकी लाइफ में, तो वो तो चलेगा। कुछ कर्मा किया है तो वो उसका तो फल मिलता है, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं है कि अच्छे दिन नहीं आएंगे। तो ये करते रहो, इसको छोड़ो नहीं। मैनिफेस्टेशन वगैरह करते हैं ना आप लोग, तो आप लोग करते रहो, छोड़ना नहीं है आपने, ठीक है। थ्री मैजिक्स देख लो, अ, अच्छा बोलना है, अच्छा सोचना है और अच्छा ही करना है। किसी के लिए भी, किसी के लिए भी बुरा नहीं सोचना, ना बुरा करना है, ठीक है। अ, आपके दुश्मनों के लिए भी, कोई कितना भी आपसे कड़वा बोले, आपको कड़वा नहीं बोलना है। बस ईश्वर पर डाल दो कि ठीक है, अ, ये जो भी बोल कर गए हैं, ये जो भी करके गए हैं ना, इसका फल इनको मिलेगा, ईश्वर देगा। ईश्वर ने ही बनाया है ना हम लोगों को, तो वही सब कुछ डिसाइड करते हैं कि किसको किसके साथ क्या करना है। हमें कोई हक नहीं होता। अगर वो, अ, हमें पेन देते हैं ना तो फिर उनको भी मिलता है, ऐसा नहीं है कि नहीं मिलता है। वो बात अलग है कि आपको पता चले नहीं पता चले, ठीक है। लेकिन, अ, भाई ईश्वर के लिए उनके सारे ही बच्चे एक समान होते हैं, ये याद रखो। तो आपने ये काम नहीं करना है, ठीक है। फ्रस्ट्रेट होकर दूसरों को डांटने लग गए, चिल्लाने लग गए, उनको हर्ट कर दिया, ये नहीं करना आपने। ऑल इज़ वेल, सब कुछ अच्छा है, जैसा जैसा होना चाहिए वैसा हो रहा है, और जो आपको चाहिए वो आपको मिलेगा डिवाइन टाइमिंग पर, ठीक है। यहाँ पर कार्ड नहीं है लेकिन मैं आपको बता रही हूँ, जो मैसेज, अ, बाबा देना चाह रहे हैं वो मैं आपको देना चाह रही हूँ, आपको अच्छे से समझाना चाह रही हूँ। परेशान मत हो, थोड़ा वक्त लगेगा लेकिन चीज़ें ठीक हो जाएंगी।
लेकिन डिवाइन टाइमिंग है यहाँ पर, ठीक है। <laughs> ट्रस्ट, देखा, वही बाबा कह रहे हैं कि ट्रस्ट रखो। अभी लग रहा होगा कि हाँ जो काम आपने, अ, करे हैं, जो मेहनत आपने करी है उसका फल नहीं मिलने वाला, कुछ नहीं होने वाला, ऐसा नहीं है। कुछ दिन और सही, फिर सब अच्छा हो जाएगा, भरोसा रखो भाई। किसी को हर्ट नहीं करना इस दौरान, ठीक है, वो अच्छा नहीं होगा आपके लिए। कार्मिक क्लींजिंग है, फिर वही कार्ड आ रहा है, यहाँ पर कर्मा है, यहाँ पर कार्मिक क्लींजिंग है। भाई कर्म किए हैं तो भाई फल मिलता है। देखो कभी बुरे करे हैं ना तो उसका भी फल मिलेगा, और अभी अच्छे कर रहे हो तो उसका भी मिलेगा। जब बुरे का फल मिल रहा है अभी आपको, तो फिर अच्छे का क्यों नहीं मिलेगा, ये सोच के चलो ना। रिपीटेशन इन लाइफ, अगर ये सारी चीज़ें आप नहीं समझोगे तो इसी तरीके से रिपीटेशन होता रहेगा, ठीक है। हार्मनी का कार्ड फिर से आ गया है। खुश रहो, दुखी नहीं रहना है, खुश रहो। अपना जो भी लाइफ पर्पस है उसको, अ, फॉलो करो। और अभी हाल फिलहाल में अगर कुछ नहीं मिल रहा है ना, तो इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं गॉड आपको प्रोटेक्ट कर रहे हैं। हो सकता है जो चीज़ें आपको चाहिए, आपको देखने में लग रहा हो कि बहुत अच्छी है, बहुत बढ़िया, अभी मिल जानी चाहिए, लेकिन अगर वो अभी आपको मिल जाती है ना तो हो सकता है आपका बुरा हो जाए, ठीक है। और वो नहीं चाहते हैं कि ऐसा हो, इसलिए इंतज़ार कर लो, थोड़ा धैर्य रख लो। एनर्जी देख लेती हूँ मैं आपकी, ठीक है। लेकिन सबसे बड़ा मैसेज यहाँ पर क्या है? सबसे बड़ा मैसेज है कि अच्छा बोलना है, अच्छा करना है, अच्छा सोचना है, ठीक है। क्योंकि सिचुएशन कुछ ऐसी है कि हो सकता है आप थोड़ा सा आपका बिहेवियर जो है वो चेंज हो जाए, आप लोगों को हर्ट करने लगो, तो वो बाबा कह रहे हैं वो नहीं करना है। ध्यान रखना, किसी से लड़ाई झगड़ा नहीं करना है, ज़्यादा सोचना भी नहीं है, ओवर थिंकिंग नहीं करनी है। या तो बिजनेस को लेकर बहुत परेशान हो, या फिर अपने, अ, फ्यूचर को लेकर, या फिर भाई कोई बंदा या बंदी है। द टेम्पल पाथ, ओके, कोई स्पिरिचुअल जर्नी पर, अ, I think आप चल पड़े हो और वो आपको समझ में नहीं आ रहा कि क्या हो रहा है ये सब। कम्युनिटी, द वर्ल्ड, ग्रीन यहाँ पर बहुत है। तो सबसे पहले तो मैं आपसे कहूँगी कि खुद को हील करो। हो सकता है कुछ ऐसे, अ, पास्ट में आपके एक्सपीरियंस रहे हों आपके फ्रेंड्स को लेकर या रिलेशनशिप को लेकर, जैसे कि यहाँ पर आ गया डोर टू रोमांस, ठीक है। हो सकता है ऐसा कुछ अनुभव रहा हो जो अच्छा नहीं था आपके लिए, तो उसकी वजह से अपने, अ, वर्तमान को ख़राब मत करो, ठीक है। है तो ज़रूर यहाँ पर स्पिरिचुअल जर्नी है आपकी, और, अ, कुछ क्रिएटिव करना चाहते हैं, कुछ अलग करना चाहते हैं। आपको ये लगता है कि आप अपनी लाइफ एक नए तरीके से शुरू करें, लेकिन कर नहीं पा रहे, क्योंकि आपको यही नहीं पता है कि आपको जाना किधर है, किस रास्ते पर। कोई गाइड करने वाला नहीं है और जो लोग साथ में हैं उन पर आपको ट्रस्ट नहीं होता पूरी तरीके से। हाँ जी, कुछ लोगों का हो सकता है कि, अ, you know same gender, uh, relationship में हो आप लोग, तो उस वजह से काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं। हो सकता है थर्ड पार्टी हो यहाँ पर। हम्म, लेकिन बाबा ये कह रहे हैं कि अगर आपने मैनिफेस्ट किया है और, अ, आप अच्छे रहते हो, अच्छे इंसान बन के रहते हो ना, तो आप जो चाहते हो वो आपको मिलेगा। बस आपको हर्ट नहीं करना है किसी को। देखो, अभी तक कुछ तो ऐसा कर्मा हुआ है जिसकी वजह से, अ, ऐसी सिचुएशन है आपके सामने, बार-बार कर्मा के कार्ड आ रहे हैं। तो वही बाबा कह रहे हैं कि अब कर्म अच्छे करो। अब अभी तक कर रहे थे ना, अब भी आगे करना है, अच्छा बोलना है, अच्छा सोचना है, अच्छा करना है, क्योंकि जैसा करोगे वैसा मिलेगा। फिर आप नहीं चाहते कि आप इस वाली एनर्जी में रहो, मतलब तकलीफ में रहो, परेशानी में रहो, तो फिर अच्छा करो, अच्छा सोचो, ठीक है। कुछ गड़बड़ नहीं करनी है। और मैंने लाइफ पर्पस के कार्ड्स देखे थे, अ, पाइल फर्स्ट में, तो इसमें भी मैं देखूँगी कि आपका लाइफ पर्पस क्या है, उस पर ध्यान दो। अगर नहीं पता है तो पता है तो अच्छी बात है, जिनको नहीं पता है वो देख लें। काउंसलिंग, आप पहला पाइल भी देख लेना क्योंकि वहाँ पर भी ये कार्ड आया था। क्रिस्टल्स, एनिमल्स, हो सकता है आपको एनिमल्स बहुत अच्छे लगते हो और एंजल्स आपसे ये कह रहे हैं कि कहीं ना कहीं आपको उनसे थोड़ा कनेक्ट रहना है, ठीक है। वो आपको कोई ना कोई ऐसा साइन देते रहेंगे जिससे आपको समझ आता रहेगा कि आपकी लाइफ में जो हो रहा है वो क्यों हो रहा है, किस वजह से हो रहा है। और ऐसा भी है कि आप जितना ज़्यादा उनको प्यार करोगे और उनको फीड करोगे, वो आपके जो भी कर्मा है ना वो धुलते चले जाएँगे, ठीक है, जो भी बुरे कर्म रहे होंगे आपके। मैं इस बर्थ की बात नहीं कर रही, लास्ट बर्थ के भी होते हैं। क्रिस्टल से जुड़ा कोई काम अगर आप करना चाहें तो आप कर सकते हैं, वो आपके लिए अच्छा रहेगा अगर आपको इसकी अच्छी नॉलेज है तो। काउंसलिंग कर सकते हैं, ठीक है, दूसरों को हील कर सकते हैं अपनी बातों से। हो सकता है आपको, अ, काउंसल करना आता हो लोगों को बहुत अच्छे से, लेकिन जब अपनी बात आती है तो आप कमज़ोर पड़ जाते हैं। तो पहले तो खुद को काउंसल करो। <laughs> और चिल्ड्रन, ठीक है, तो कोई भी ऐसा काम कर सकते हो जहाँ पर आप बच्चों की, अ, देखभाल करो, देखभाल उनकी करो या उनके लिए कुछ भी ऐसा करो, जैसे ऑर्फेनेज चले गए, वहाँ पर बच्चों के लिए गिफ्ट्स लेकर चले गए, you know, उनको खुश कर दिया, प्यार किया, ये सब कुछ करना है आपको।
एक टीचर भी बन सकते हो, ठीक है, क्योंकि आप बोलते तो बहुत अच्छा हो। देखो यहाँ पर स्पीकर का भी कार्ड है बॉटम ऑफ द डेक, तो आपको बातें बड़ी अच्छी आती हैं। जब आप लोगों को मोटिवेट करते हो, अच्छी अच्छी बातें करते हो, तो इस फील्ड में कुछ करो, बेहतर होगा आपके लिए। ओके, तो ये थी आपकी रीडिंग। आई होप आपको पसंद आई हो। आई हो तो प्लीज़ लाइक करिए, रेजोनेट करी हो तो बताना ना भूलें, सब्सक्राइब करना ना भूलें ये channel. Thank you so much for watching the video. Take care, love you all, bye bye. Hello, तो जिन्होंने ये चूज़ किया था PILE 3 के लिए, पतझड़ का पत्ता, <laughs> तो देखते हैं बाबा के मैसेजेस क्या हैं आपके लिए, और, अ, लाइफ पर्पस भी देखेंगे हम आपका, ठीक है। चलो भाई देखते हैं। शेल्फ लाइफ, रिलेशनशिप खत्म ना हो जाए इस बात का डर है। हम्म, ऐसी बात। दूसरा देखते हैं, सोल ग्रुप। ओके, तो या तो, अ, किसी से ब्रेकअप हुआ है अभी अभी या फिर हो चुका है, अ, 5 महीने हो गए हैं, 5 से 6 महीने, लेकिन कोई तो है साथ में, कोई तो साथ में है, कोई सपोर्ट कर रहा है आपको, बहुत हेल्प कर रहा है और करना और अच्छे से चाहता है, लेकिन शायद आप करने नहीं दे रहे, किसी को अपनी लाइफ में अंदर आने नहीं देते। हम्म, गार्ड करके रखा है खुद को, ठीक है। धोनी है यहाँ पर और सरेंडर है यहाँ पर, ओके, और यहाँ पर है सोल जर्नी। अकेला नहीं रहना चाहते, ढेर सारा प्यार चाहिए और प्यार ही नहीं मिलता, ये है दिक्कत। चीट कर देते हैं लोग आपको हमेशा, या तो चीट कर देते हैं या फिर कोई और आ जाता है बीच में, अ, दखल अंदाजी करने। बी द लाइट, हीलर बनना है आपको, ठीक है। सोल जर्नी, यहाँ पर बाबा ये कह रहे हैं कि भाई, अ, आपको क्या लगता है, जो भी रिलेशनशिप आपको मिलते हैं, जब भी मिले होंगे अभी तक, आपको यही लगा होगा कि अरे ये नहीं रहा तो मैं कैसे जीऊँगी या कैसे जीऊँगा, ठीक है। वहाँ पर बाबा कह रहे हैं कि अपने अंदर से ये डर निकालो। आपके अंदर ये जो डर पनपता है ना, उसी की वजह से आपके ब्रेकअप हो जाते हैं, आपके पास से लोग चले जाते हैं। ब्रेकअप की मैं बात नहीं कर रही, मतलब ऐसा नहीं है कि सारे ही, अ, रिलेशनशिप से ही जुड़े हैं, फैमिली में भी हो जाता है, भाई बहनों में, फ्रेंड्स में हो जाता है ऐसा।
तो ये होता उसी वजह से। सपोज़ आपका कोई बेस्ट फ्रेंड है, उसके साथ में जब भी आपकी किसी के साथ अच्छी फ्रेंडशिप हुई तो उसके साथ टूट गई, तो उसकी वजह ये है कि, अ, फ्रेंडशिप जैसे ही आपकी होती है ना, आपके अंदर ना एक डर पनप जाता है कि कहीं इससे टूट ना जाए, कहीं इससे टूट ना जाए, तो वो टूट जाती है क्योंकि आप यूनिवर्स को वही मैसेज देते हो। आप बोलते हो टूट ना जाए, टूट ना जाए, टूट ना जाए, तो यूनिवर्स उसी डर को, अ, you know पढ़ लेती है और फिर वापस आपको वही दे देती है। ठीक है, तोड़ना है मतलब <laughs> ये लो टूट गया। तो चाहे वो फ्रेंडशिप हो चाहे रिलेशनशिप हो, कुछ भी हो, शादी भी हो सकती है, हो सकता है दो बार हुई हो और फिर ऐसा हुआ, ठीक है। ये डर अपने अंदर से निकाल दो, चिंताएँ कम किया करो, धूनी में डाल दो चिंताएँ अपनी, जितने भी डर हैं फियर हैं, एक ही बात हुई डर फियर <laughs> ओके, जितनी भी चिंताएँ हैं उनको डाल दो और सरेंडर कर दो। और ये मान लो कि ऐसा नहीं है कि अगर आप अकेले रह जाते हो तो आपकी कोई ज़िंदगी नहीं है। सोल जर्नी आपको अकेले ही तय करनी है, ये समझ लो। इसका मतलब ये नहीं है कि आप हमेशा अकेले रह जाओगे, लेकिन बाबा ये चाहते हैं कि आपके अंदर डर नहीं होना चाहिए, निडर बनो। कोई साथ है तो ठीक है, कोई साथ नहीं है तब भी ठीक है। Got it? और यहाँ पर है बी द लाइट, यानी कि आपको हीलर बनना है, आपको दूसरों को रास्ता दिखाना है, आपको इतना स्ट्रांग होना पड़ेगा, बनना पड़ेगा। अगर आप खुद इतने कमज़ोर हो, आप दूसरों को कैसे रास्ता दिखाओगे, बताओ भाई। हम्म, और देखते हैं क्या कार्ड्स हैं आपके लिए। फ्री रीडिंग के लिए ना गाइस मैं इंस्टाग्राम पर आती हूँ और मैं बता दूँ, लेकिन अभी नहीं आ पा रही क्योंकि, अ, आने वाली थी अभी, लेकिन फिर काम हो जाता है दिवाली की वजह से नहीं आ पाई, लेकिन मैं आती रहती हूँ, ठीक है। आऊँगी तो आपको बता दूँगी, क्योंकि काफ़ी सारे लोग पूछ रहे होते हैं कमेंट्स में फ्री रीडिंग करते हो आप, करते हो? करती हूँ भाई, करती हूँ, करती हूँ मंडे टू मंडे इंस्टाग्राम पर, लेकिन अभी नहीं आ पा रही, अभी दिवाली की वजह से थोड़ा ज़्यादा काम हो जाता है, उसके बाद फिर मैं आऊँगी। पहले भी आ सकती हूँ, तो अलर्ट रहना, मैं पोस्ट डालती हूँ तो अलर्ट रहना। हम्म, लॉ ऑफ अट्रैक्शन, तो गाइस मैनिफेस्टेशन किया करो आप लोग, ठीक है। पॉजिटिव एनर्जी में रहा करो, लॉ ऑफ अट्रैक्शन ही ये काम करता है। मैं भी बता रही थी ना आपको कि आपके अंदर डर रहता है, इसी वजह से ये चीज़ हो जाती है, ये वही है लॉ ऑफ अट्रैक्शन, ठीक है। यानी कि जो आपको चाहिए ना वो आप पहले खुद में लेकर आओ। प्यार चाहिए तो पहले खुद को प्यार करो, दूसरों को भी प्यार करो, किसी को हर्ट नहीं करना है, किसी से कुछ ऐसी बात नहीं करनी है जिससे उसको तकलीफ हो, तो वही आपको फिर मिलेगा। और अपने अंदर से डर निकालो, जिस चीज़ का डर होगा ना आपके अंदर, वही चीज़ आपके सामने आएगी। अगर आपको डर होगा ना कि रिश्ता ख़त्म ना हो जाए, मेरा फ्रेंड मुझसे छूट ना जाए, या मैं एग्ज़ाम में फ़ेल ना हो जाऊँ, या फिर, अ, इंटरव्यू के लिए गए तो, अ, कहीं ऐसा ना हो कि मेरा सिलेक्शन ना हो, ना हो, ना हो, तो वही हो जाएगा, ठीक है। ऐसा नहीं करना है, डिवाइन टाइमिंग पर सब कुछ मिलेगा। ओके, सब कुछ मिलेगा डिवाइन टाइमिंग पर। मास्टर्स will, यानी कि जो हो रहा है ना, ईश्वर की मर्जी से हो रहा है, परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। थोड़ा टाइम लगेगा और जो आपका सच्चा साथी है ना वो आपको मिलेगा। अगर अभी कुछ लोग आते हैं जाते हैं तो आने जाने दो, वो आपके सच्चे साथी नहीं हैं। और उनका करना भी क्या है, क्या करोगे ऐसे लोगों का साथ लेकर जो मुसीबत में साथ ना आए। हम्म हम्म कैरियर को लेकर भी इश्यूज हो सकते हैं, है ना, काम नहीं बनता आपका, एनर्जी यही आ रही है। असंतुष्ट हैं आप अपने जीवन से, अबंडेंस चाहिए आपको, अबंडेंस मिलेगी भाई आपको, ठीक है। कॉर्नोकॉपिया का कार्ड है यहाँ पर, और देख लेते हैं और क्या आता है यहाँ पर। <laughs> केयरिंग कनेक्शन, हम्म, हर एक चीज़ की कमी है, जॉब अच्छा नहीं चल रहा, रिलेशनशिप में भी इश्यूज हैं, हेल्थ भी शायद अच्छी ना हो क्योंकि यहाँ पर ये वाला कार्ड है ना, तो मे बी हेल्थ भी अच्छी नहीं है आपकी, है सब कुछ आपके ही हाथों में। यहाँ पर तभी लॉ ऑफ अट्रैक्शन आया था, ये देखो यहाँ पर वही वाली एनर्जी है, ठीक है। सब कुछ आपके हाथों में है, थोड़ा सा डर निकालो अपने अंदर से, सब कुछ मिल सकता है आपको, ठीक है ना। शादी वादी का कुछ चल रहा है आपका प्रॉब्लम, हो सकता है काफ़ी ज़्यादा एज हो गई हो आपकी, ऐसा भी मे भी हो सकता है। कुछ लोग यहाँ पर थर्टी सिक्स और फोर्टी तक के हों, नहीं हुआ शादी, शादी बड़ा दिक्कत करती है। चलो और देख लेते हैं, आपकी लाइफ पर्पस को लेकर देखते हैं। दोनों पाइल्स में मैंने देखा तो आपका भी मैं देखने वाली हूँ कि आपका लाइफ पर्पस क्या है, क्योंकि यहाँ पर सोल जर्नी की बात हो रही थी। हम्म चलो देखते हैं। कोई अगर आपके सोल ग्रुप का है, आपकी हेल्प करना चाहता है, उसको हेल्प करने दो। ऐसा नहीं है कि हर किसी पर शक करो, सारे बुरे ही नहीं होते। सेंसिटिविटी, आपको बहुत ज़्यादा डर लगने लग गया है, किसी से भी फ्रेंडशिप करने से डर लगता होगा ना, <laughs> ये धोखा ना दे दे, धोखा ना दे दे, कुछ ऐसा ना कर दे। थोड़ा सा चेंज करो खुद को, ठीक है। हमेशा ऐसा नहीं होता। टीचिंग, टीचर बन सकते हो, क्या पता टीचर हो भी आप लोग, नहीं हो तो बन सकते हो, ये अच्छा रहेगा आपके लिए, ठीक है। प्रोटेक्टेड, देखो एंजल्स है ना, आपको प्रोटेक्ट करके रखते हैं। आपको लगता है आपके साथ बुरा हो रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है। हम्म आप चाहें तो अपना कैरियर भी चेंज कर सकते हैं। अभी हाल फिलहाल में जो भी काम कर रहे हो ना, अगर अच्छा नहीं लग रहा आपको तो आप वो चेंज कर सकते हो। एंजल्स आपकी हेल्प करेंगे। ये कार्ड खुद ही आया। म्यूज़िक, तो हो सकता है आपको गाना गाने का शौक हो, म्यूजिशियन बनना चाहते हो तो इस तरफ आप काम कर सकते हैं। चिल्ड्रन यहाँ फिर से आ गया है, तो टीचिंग, you know teacher बन सकते हैं। और अगर आप पहले से टीचर हो और सपोज जहाँ पर काम कर रहे हो वो जगह बदलना चाहते हो तो you can, okay, क्योंकि एंजल्स हैं आपके साथ में, कुछ गलत नहीं होगा। डर निकाल दो अपने अंदर से।
ओके, तो ये थी आपकी रीडिंग। I hope आपको पसंद आई हो। आई हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, रेजोनेट करी हो तो मुझे बताना ना भूलें, सब्सक्राइब करना ना भूलें channel. Thank you so much for watching the video. Take care, love you all, bye bye, good night.